से शालवलेकरूंब लिए शालस खान और आप देखें एक नहीं वीडियो तो दोस्तों एक और फ्रॉड पानकर पड़ के ठीक है और ऐसे रोजाना कंटרכने कितने अब अगर मैं आपको सारी बार बताऊंगा ठीक है जो कोरियन बेल से होंके बारें बताऊंगा और चाइनीज के बारें बताऊंगा तो उन्होंने जो बेल परचेस करी 80 kg ठीक है उसका सारे प्रूफ में आपको शुर कर देता हूं ठीक है इस बार किसी का नाम नहीं लेंगे क्योंकि दिखो मैं बताता रहोंगा कोई फाइदा नहीं ठीक है तो मैं सिर्फ आपको समझाना चाहता हूं कि क्या इसमें रिस्क है किस तरीके से आपको काम करना चाहिए तो आप देख लिए ठीक है इसक्रेंशॉट डेख लिए पेमेंट के तो दोस्तों हुआ कि सबसे प पेमेंट जैसे आपसे 12000 रुपे लिए तो जो एलार जनरेट होगा वो का 35 रुपे का ठीक है और उसमें रैक्स लिखा जाएगा और आपको जो प्रमोट किया जाता है वो किया जाते कि देखो कितना बहत्री निकल रहे हैं उस पे रैक्स लिखा जाता है 35500 रुपे ऐसे ब दोस्तों जो सब्स्राइबर है उन्होंने 12000 रुपे की परचेस करी थी चाइनीज और मैं हमेशा बताता है ठीक है इसके ओपर डिटेल वीडियो भी आएगी दोस्तों और चाइनीज में बहुत जादा डिफरेंस है जमीन आसमान का फर्क है प्राइज में और क्वालिटी म इसमें डिफेक्ट रहता है लेकिन उसके प्राइज सो देड़ सो रुपे फांतू रहते हैं पर केजी ठीक है प्राइज परक होता है लेकिन बात वहीं पढ़ जाती है क्योंकि अगर हम करें हमारे दस पीस निकले चाइनीज वाले प्रड़क्त में ठीक है उसमें हमारा पर 20 रुपे हो जाएगी दो गुनिए अगर हम प्रोड़क्त ले रहे हैं उसमें से एक खराब निकलते हैं तो उसकी कोस्टिंग इतने इंक्रीज नहीं होगी 10 रुपे तो 11 रुपे पढ़ेगा चाइनीज आपको सीधा 20 रुपे पढ़ता है तो दोस्तों यहां से आप देख होता है लेकिन जो खासके नहीं लोग हैं घाएली हे फ्राउड होता है लेकिन यह पैसे लगाने के बाद आपको काम का मतलब वह फिर कप्ले का काम ही छोड़ देता है वह करी नहीं सकता थे क्योंकि वह सोचता है कि यहां इसमें तो लॉस है नुकसान है तो दोस्तों यह फ्रॉड है टिक है इतना नहीं होता ठीक है और खासकर चाइनीज को तो मैं कभी रेकेमेंड ही नहीं करता हूं ठीक है किसी वीडियो में आप देखेंगे कोरियन ही दिखाए जाता है चाइनीज में वह बात नहीं है वह क्वालिटी नहीं है तो दोस्तों 12,000 की कस्टमर ने बेल पर्चेस करी थी उसका सारा माल के लिया था मैक्समा सारा डिफेक फोटो आप देख लीजिए ठीक है सारी फोटो मैं डाल रही है तो दोस्तों यह भी प्राइस है ठीक है या चैक सलोफ्म तो यह लगबग बैठी की 25-30,000 की विल ठीक है जो एक्जेक्ट अमाउंट पर आपको शो हो जाएगा तो बारा हजार रुपे में पॉसिबल ही नहीं है बारा हजार रुपे में री पैकिंग वाला कपड़ा आता है दोस्तों यहां पर हमारे इंडिया में बहुत काबिल दिया तो यह माल एक्दम कुड़ा है कबारा है जो भाई को मिला है तो बस मेरी रिक्वेस्ट यह कर भाई इतना सस्ते के पीछे मत भागिए जो आपका पैसा वेस्टी हो जाए इस सच्छों बारा हजार आपकिसी मतलब अगर आपका मनी है कि ऐसे करना तो किसी गरीब में आपको दूआ तो मिलेगी गरीब आप में तो इतना सस्ता में कीजिए ठीक है सस्ता होता है इतना नहीं होता कि आपको 12,000 में इतना सस्ता माल मिल जाए दोस्तों बस एंड में यहीं कहना चाहूंगा कि काम करें साफधानी से करें वीडियो लोग बहुत बनाते हैं खुद क खुद ही प्रमोशन कर रहे हैं ठीक है उनका पता नहीं रहता देखें कभी कबार कैसा होता है कि जैसे हम वीडियो किसी का शूट करते हैं तो एक बीच में बंदा है जो आपकी बास सुन सकता है अगर बंदा खुद ही अपना प्रमोट कर रहा है तो उसमें कौन है वह तो आप जा रहे हैं उसकी आप से बात हो लिए तो उसमें तो आप कमेंट्स भी ने कर सकते हैं ठीक है कोई सुनवाई नहीं उस चीज़ की तो एंड में यह कहना चाहूंगा दोस्तों पैसा जब तक आपके पास है वो सेफ है जहां आपने लगाया फिर उसकी बहुत कमी ऐसा ह होता है 1% 5% के आपके पास वापिस आज़ें नहीं तो लॉसी होता है अगर आप गलत जगह लगाते हैं बहुत ही जल्दी आपको चाइनीज और कोरियन जो बेल हैं उनका डिफरेंस आपको बताऊंगा और अगर आप चाहते हैं कि हम इस काम को करें आप तक अच्छा माल प लेकिन जैसे हमने आपकी डिमांड देखता हूं जैसे आप कहते हैं नहीं भाई हम बेंच लेंगे कर लेंगे ठीक है फिर आपके साथ फ्रॉड होता है तो अगर आप अपना सपोर्ट दिखाते हैं वीडियो को वाइरल करते हैं और बताते हैं कि हावे आप काम शुरू करो आप हमें माल दिलगो तो मैं इस काम को करोगा ठीक है और आप तक सारी information भी लाओंगा कि कैसे यह माल पर्चेस कर सकते हैं आप कहां से पर्चेस करना चाहिए कैसे आता है कैसे देखना चाहिए क्या पहचान है सब चीज आपको बताई जाएगी सारे प्राइस बताई जाए तो वह भी आपको सस्ता ही पढ़ता है वो टीस के हिसाफ सा है according तो जैसे कीट्स का अगर हम ले रहे हैं तो चोटे चोटे और चीज चोटे पीस होते हैं तो बहुत जादा जाए एक किलो में 10-12-15 पीस चड़ आपे तो वह आपको बहुत सस्ता पढ़ता है तो बिलकुल सस सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को जाद से आदा शेयर कीजिए जिससे और किसी के साथ ये फ्रॉड ना हो